Hello everyone and a very warm welcome to my YouTube channel SEEKHSHA. Guys, ये पार्ट टू है आपका, ऑल राइट, एंड यहाँ पर ये पार्ट वन लिखा हुआ है, पार्ट वन ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ये पार्ट टू है, remember that. All right, and Himachal Pradesh Administrative Services के पार्ट्स को डिस्कस कर रहे हैं, general studies 2017 का पेपर डिस्कस कर रहे हैं। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन रहेगी क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आप कर लेते हो चार पाँच साल के, आराम से आपके दस पंद्रह बीस क्वेश्चन तक भी निकल जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो पंद्रह बीस question as it is same आएंगे, बट जो नॉलेज होती है, जो क्वेश्चंस के अराउंड या सराउंडिंग नॉलेज होती है, उस नॉलेज में से आपका पेपर काफ़ी आता है, सेम पेपर आता है, देखने को मिलता है, ठीक है। तो वो हम कर रहे हैं एंड पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल हो जाएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, ठीक है जी। तो शुरू करते हैं, आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। माधो राव की जलेब is the main attraction of which popular Himachal fair, ठीक है, मेले बेसिकली कौन से फेस्टिवल या कौन से फेयर से रिलेटेड है ये माधो राव की जलेब? दशहरा, लोहड़ी, शिवरात्रि, नलवारी। बड़ा इंपॉर्टेंट एक फेस्टिवल है और मल्टीपल क्वेश्चंस इसके अंदर से फ्रेम हो सकते हैं, ठीक है। अगर आप इसकी पूरी डिटेल पढ़ोगे ना तो काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर सवाल बनते हैं, वो भी मैं आपको भी डिस्कस करूंगा। आंसर है इसका यहाँ पर बेटा ऑप्शन सी, शिवरात्रि से बेसिकली ये रिलेट करता है। शिवरात्रि के बारे में पढ़ते हैं, Himachal Pradesh में काफ़ी ज़्यादा शिवरात्रि का इंपॉर्टेंस रहता है। So let us see, February month में इसको मेनली सेलिब्रेट किया जाता है और इंडिविजुअल लेवल के ऊपर और कम्युनिटी लेवल दोनों के ऊपर इसको सेलिब्रेट किया जाता है। दो बुशेस, प्लांट बुशेस, पाजा और करंगोरा ब्रांचेस, ये बेसिकली लोग अपने घरों के दरवाज़ों के डोर के ऊपर उसको लगाते हैं इस दिन के ऊपर। एंड बेसिकली ये क्यों किया जाता है? ताकि घर से एविल स्पिरिट्स, जो बुरे स्पिरिट्स हैं या विचेस हैं, उनको दूर रखा जा सके, ठीक है। वेस्टर्न हिमालयाज के अंदर मंडी की जो शिवरात्रि है वो सबसे बेटर या सबसे ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट कंसीडर की जाती है। मंडी में शिवरात्रि अलग-अलग तरीकों से सेलिब्रेट की जाती है, okay, and it is the only place जहां पर एक हफ्ता लंबा सेलिब्रेशन चलता है। और ये ऐसा नहीं है कि आज की बात है, ये सैकड़ों सालों से जो ट्रेडिशन है एक वीक लॉन्ग शिवरात्रि का, वो वहां पर आपको देखने को मिलता है। जो फॉर्मर रूलर्स थे मंडी स्टेट के, जो प्रिंसेस थे, वो बेसिकली लॉर्ड शिवा के डिवोटीज थे और शिवरात्रि को काफ़ी ज़्यादा रॉयल सपोर्ट इस वजह से मिलता था। आप देखेंगे कि बहुत सारे शिवा टेम्पल्स भी आपको मंडी के अंदर देखने को मिलते हैं, जैसे कि भूतनाथ, त्रिलोकनाथ, ओके, पंचवक्त्रा और उसके बाद अर्धनारेश्वर। ये कुछ फेमस टेम्पल्स हैं जो आपको उस टाउन के अंदर देखने को मिलते हैं और ये सारे टेम्पल्स जो हैं आपके शिखरा स्टाइल के अंदर बिल्ट हैं। ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन से स्टाइल के अंदर कौन सा टेम्पल। अभी जैसे 2017 में ही आगे चल करके एक क्वेश्चन आएगा कि, अ, पराशर लेक के ऊपर जो टेम्पल बिल्डअप है वो कौन से स्टाइल के अंदर बिल्डअप है। आपके मेनली ये होते हैं ना भाई, नगर स्टाइल है, शिखर हो गया या द्रविडन हो गया, ठीक है, तो वो पता होना चाहिए कि कौन से स्टाइल के अंदर टेम्पल जो है वो बिल्डअप है। तो ये जो आपके शिवा टेम्पल्स मंडी के अंदर हैं, चाहे वो भूतनाथ है, त्रिलोकनाथ है, पंचवक्त्रा है, अर्धनारीश्वर है, ये सब क्या है, शिखरा स्टाइल के अंदर है। फाइनेस्ट मॉन्यूमेंट्स कंसीडर किया जाता है एंशिएंट आर्ट एंड आर्किटेक्चर का इनको, ठीक है जी। माधोराव, माधो राय बेसिकली जो है प्रिजाइडिंग डीटी है, प्रिजाइडिंग गॉड है, अ, मंडी, अ, अ, टाउन के। एंड सूर्य सेन के दिनों से basically Surya Sen was the ruler of Mandi, जिन्होंने रूल किया 1664 से लेकर के 1679 तक, उनके टाइम से, अ, ही is considered very important. Surya Sen जो थे इनका कोई वारिस नहीं था, ओके, और जितने भी इनके, इनके वैसे 18 बच्चे थे, लेकिन वो सबके सब इन्हीं के समय में, अ, जो है उनकी डेथ हो गई थी। And that was the reason he was a very broken man, दिल टूटा हुआ था इनका, और बहुत ज़्यादा दू-, दुनिया से और सब चीज़ों से ये दूर होते जा रहे थे। और ऐसे में इन्होंने अपनी सारी जो पावर्स हैं वो किसको दी, वो माधो राय को इन्होंने सौंप दी। Okay, uh, silver image Lord Vishnu का एक आपको यहाँ पर टेम्पल के अंदर मिलेगा, और वहां पर इंस्क्रिप्शन में संस्कृत में लिखा हुआ है Madho Rao as the destroyer of rivals. Okay ji, and इसके अंदर, अ, जिस गोल्डस्मिथ ने इसको बनाया था उनका भी आपको सिग्नेचर देखने को मिलता है, भीमा, जिस 1648 में ये बनाई गई थी। एंड माधो राव को अभी भी काफी इंपॉर्टेंट फिगर जो है मंडी के अंदर कंसीडर किया जाता है। God Kamrunag arrives here on the eve of Shivratri, ये सब आपको याद रखना पड़ेगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऑलराइट, और रिसेप्शन बेसिकली दिया जाता है at the shrine of Madho Rao, अ, इस पर्टिकुलर इवेंट पे on the arrival of God Kamrunag. एक शोभा यात्रा निकाली जाती है और इस शोभा यात्रा के सबसे आगे जो होते हैं वो माधो राव, अ, का जो फिगर है वो होता है, माधो राव के स्टैचूज जो हैं वो होते हैं। ऑलराइट, एंड अल्टीमेटली पूरी की पूरी यात्रा में वो मेले तक जो जाती है वहां पर सबसे आगे माधो राव रहेंगे। शिवरात्रि का अगर हम ओरिजिन देखें तो बेसिकली जब मंडी टाउन का बर्थ हुआ था, ठीक है, मंडी टाउन को किसने बिल्ड किया था, किंग अजबेर सेन ने 1526 में, तब से शिवरात्रि को वहां पर सेलिब्रेट किया जा रहा है। पहले मंडी टाउन जो होता था वो राइट बैंक ऑफ ब्यास के ऊपर होता था, जिसको पुरानी मंडी बोलते थे, और अब अभी भी वो एग्जिस्ट करती है, ओल्ड मंडी जिसको बोला जाता है। और जिस आइडल को वर्शिप किया जाता है, अ, भूतनाथ टेम्पल के अंदर, उसको भी किसने इंस्टॉल किया था, अजबेर सेन ने ही इंस्टॉल किया था। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, किंग अजबेर सेन का नाम याद रखिएगा, डायरेक्टली पेपर के अंदर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे। 1848 के अंदर किसने रिबेलियन सप्रेस किया था, वजीर ऑफ नूरपुर का, and then Pramod Chand and rajas of Jaswan and Datarpur. इसको मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं किया क्योंकि बैटल्स और वो सबसे रिलेटेड ना वो ज़्यादा डिटेल में नहीं, किसने किसको डिफीट किया, क्या ट्रीटी हुआ, बस ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। वो इससे लड़ा, उसने इसको पंच किया, उसने उसके ऊपर तलवार चलाई, वो सारी डिटेल पेपर में नहीं पूछी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, option A mister Lawrence. All right, so this will be the right answer. Next question के ऊपर आ जाइए।
जैसे मैं आपको बता रहा था ना कि आर्किटेक्चरल स्टाइल पूछ लेता है कि भाई आर्किटेक्चरल स्टाइल क्या है जो पराशर लेक, लेक के एज के ऊपर टेंपल बना हुआ है। So the temple is in the shape of और in the style of pagoda. तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। ये आपका प्रा, पराशर टेंपल है, अगर आप कभी गए हो लेक के बिल्कुल एज के ऊपर ये टेंपल लोकेटेड है। और इसको बेसिकली ये जो आपको पार्ट दिख रहा है ना, इसको क्या बोलते हैं, पगोडा स्टाइल बोलते हैं, ठीक है। तो पगोडा स्टाइल में क्या होता है, जो रूफ है वो राइज करेगी डिमिनिशिंग। डिमिनिशिंग का क्या मतलब है, आप देख रहे हो कि यहाँ पर सबसे रूफ जो है वो ब्रॉड है और ऊपर जाकर के और ब्रॉड हो गई, ठीक है, और ऊपर जाकर के और ब्रॉड नहीं सॉरी नैरो होगी और ज़्यादा कम जो है उसकी चौड़ाई हो जाएगी। Alright, so one above the other, इस तरीके से वो चलता जाएगा। And the top one unlike the squarish two, यहाँ पर ये स्क्वायर नहीं है, ऊपर देखोगे तो आप फनल, जैसे फनल होता है ना, फनल की शेप में हो गया। ये देखो यहाँ पर ये स्क्वायर है, यहाँ पर ये स्क्वायर है, अल्टीमेटली टॉप वाला क्या हो गया, वो फनल शेप हो गया। पगोडा स्टाइल के श्राइन्स आपको बहुत ज़्यादा नहीं मिलेंगे Himachal Pradesh के अंदर। Himachal Pradesh के अंदर ज़्यादा आपको पेंट रूफ स्टाइल मिलते हैं, पगोडा वाले बहुत लिमिटेड है। तो अगर मैं पगोडा स्टाइल्स की बात करूं तो ये कुछ टेम्पल्स हैं जो आपके पगोडा स्टाइल्स के अंदर बिल्डअप हैं, जैसे हिडिम्बा देवी या डुंगरी टेम्पल है मनाली के अंदर, ठीक है, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। त्रिपुरा सुंदरी नगर कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, बिजली महादेव कुल्लू में, त्रियुग नारायण ये भी कुल्लू के अंदर है, आदि ब्रह्मा ये भी कुल्लू के अंदर है, पराशर और छतरी ये भी ये मंडी के अंदर है, और सुंगरा माहेश्वरा ये आपका किन्नौर के अंदर है। तो ये कुछ टेम्पल्स हैं जो आपको पगोडा स्टाइल के अंदर मिलते हैं। अब जैसे उसने यहाँ पर इसका पूछ लिया कि बताओ पराशर लेक के एज पे जो टेम्पल है वो किस आर्किटेक्चरल स्टाइल में है, वो ये भी पूछ सकता था कि Hidimba Devi, Hidimba temple is a very famous temple. आप लोग जब भी टूरिस्ट लोग मनाली जाते हैं तो हिडिम्बा टेम्पल देखने जरूर जाते हैं, ठीक है। Bijli Mahadevi is a very famous temple, Adi Brahma is a very famous temple, ठीक है। तो पूछ सकता है ना कि कौन सा पगोडा, तो ये आपको सात नाम याद जो है रखने पड़ेंगे। इनमें से अगर क्वेश्चन आ जाएगी तो आप पगोडा स्टाइल ईजिली कर दोगे। पगोडा स्टाइल बेसिकली himachal के बाहर आपको मिलेगा, कश्मीर, नेपाल, म्यांमार वगैरह एरियाज में काफ़ी ज़्यादा मिलता है। Next question, Dohru, it is a traditional woollen dress worn by the women of which district? कौन सी डिस्ट्रिक्ट की महिलाएं जो हैं ये डोहरू एक ट्रेडिशनल वुलन ड्रेस है, इसको uh, पहनते हैं। And the right answer over here guys is Kinnaur district. Basically दो डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पर आती हैं, किन्नौर और चंबा। डोहरू इस तरह का बेसिकली ड्रेस होता है बेटा, ये ना एक शॉल टाइप होता है जिसको साड़ी की तरह यहाँ पर लपेटा जाता है। ये आप देख रहे हो जो the women this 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 part, alright. तो डोरू जो है it is wrapped around the body like a sari और यूज्ड uh, ज़्यादा कहाँ पर, किन्नौर और चंबा डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो ऑप्शन के अंदर देखो वो क्वेश्चन में फॉर एग्जाम्पल किन्नौर की जगह अगर चंबा लिख देता, ठीक है, तो आंसर आपका चंबा हो जाता। तो इस तरीके से आपको याद रहना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Who is the author of the book Polyandry in Himalayas? Doctor Y S Parmar, C G Bruce, V P Menon, M S Gill. So यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है बेटा? राइट आंसर है आपका option A, doctor Y S Parmar. Doctor Y S Parmar is a very important personality और इनके ऊपर क्वेश्चंस जो हैं वो आते ही आते हैं, तो इनको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। डॉक्टर वाई एस पामर, यहाँ पर आपको इमेज भी इनकी दिख रही है। ऑलराइट, सो इनका जन्म हुआ था सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर भगतन नाम के गांव में। Father's name was Bhandari Shivanand Singh Parmar and he was his father was also a popular leader, lawyer and a writer. Y S Parmar की एजुकेशन जो हुई थी, he studied in F C college Lahore and Canning college Lucknow. Okay, and इनके पास M A, L L B, P H D जैसी डिग्रीज थी। काफ़ी डाइवर्स पार्टिसिपेशन इनका रहा। सेवा समिति नाहन के मेंबर थे, उसके बाद थियोसॉफिकल सोसाइटी देहरादून के भी मेंबर बने। सब जज एंड मजिस्ट्रेट थे फर्स्ट क्लास सिरमौर स्टेट के। उसके बाद नाहन क्रिकेट क्लब के सेक्रेटरी बने, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज बने सिरमौर स्टेट के 1937 से 41, एंड फिर जुडिशियल कमिश्नर कोर्ट के अंदर एडवोकेट बने himachal में। उसके बाद जी all India state people conference के प्रेसिडेंट भी थे 1947 के अंदर। सुकेत सत्याग्रह इन्होंने ऑर्गेनाइज किया 1948 में। ये सत्याग्रह बेसिकली जो प्रिंसली स्टेट्स हैं उनको himachal के साथ इंटीग्रेट करके इंडिया का पार्ट बनाने के लिए एक सत्याग्रह था। इनको ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी में नॉमिनेट किया गया 1948 के अंदर। उसके बाद चीफ कमिश्नर्स एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर बने 1948 में। Himachal Pradesh कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट इनको बनाया गया 1948 से 50 तक। वाई एस पार्मर ने पहला लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन जो हुआ था himachal का 1951-52 में, उसमें भी पार्टिसिपेट किया और वहां पर ये एज अ लीडर सेलेक्ट हुए एंड पहले चीफ मिनिस्टर बने Himachal Pradesh के 1952 से 56 तक। ये पहले himachal के सीएम के रूप में आपको देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आजाद हिंदुस्तान के पहले himachal के सीएम कौन थे, तो Y S Parmar is the right name. उसके बाद 1957 में ये पार्लियामेंट में इलेक्ट हुए and Himachal Pradesh Congress committee के प्रेसिडेंट इनको बनाया गया अगेन 1960 के अंदर। सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट की फॉर्म में भी इन्होंने काम किया 1961 में और Himachal Pradesh कांग्रेस कमेटी अगेन ये प्रेसिडेंट बनते गए साल बर साल 61, 62 फिर 63 के अंदर भी। उसके बाद चीफ मिनिस्टर री इलेक्ट हुए 1963 के अंदर और फिर 1967 के अंदर। और इनका जो विधानसभा में इलेक्शन होता था वो रेणुका कॉन्स्टिट्यूएंसी से बेसिकली लड़ते थे। 1967 से 1977 तक भी ये चीफ मिनिस्टर रहे Himachal Pradesh के कंटिन्यूअसली। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी आपको समझ में आ जाएगा कि रहे हैं। काफ़ी लिखने का भी शौक रखते थे और काफ़ी किताबें इन्होंने लिखी, जैसे कि socio and economic background of Himalayan polyandry, Himachal Pradesh its proper shape and status, Himachal Pradesh case for statehood, Himachal Pradesh area and language and strategy for development of hill areas. तो ये सारी किताबें जो हैं वो डॉक्टर वाई एस पार्मर ने लिखी हैं।
ये स्टेटहुड के लिए भी काफ़ी एक्टिव थे, इन्होंने कंटिन्यूसली जो है स्टेटहुड की डिमांड की, himachal के लिए एक सेपरेट स्टेट का डिमांड किया एंड अल्टीमेटली, अ, इनकी जो फाइट थी 1971 में इट गॉट सक्सेसफुल, जब himachal को एक फुल स्टेटहुड प्रोवाइड किया गया। And that is why he is known as the founder of Himachal Pradesh. अगर इस तरह का भी क्वेश्चन वो पूछ सकता है that who is known as the founder of Himachal Pradesh, तो वहां पर भी आपका आंसर क्या हो जाएगा, doctor Y S Parmar. Okay, alright guys, next question, ये एक बड़ा ही फैक्चुअल सा क्वेश्चन है, ठीक है, तो ये पूछा गया था एंड शोंटोंग Karcham hydro electric power project की आपसे कैपेसिटी पूछी गई थी, 450 M W was the answer. Again अगला जो क्वेश्चन है, अब देखो ये 2011 के प्रोजेक्ट का, अ, क्वेश्चन था, 2017 में पूछा। तो इस तरह के क्वेश्चंस हर बार मैं आपको सीधी सी बात बताऊं, ये कई बार बच्चे से नहीं होते हैं, 90% बच्चे ये नहीं करके आते हैं क्वेश्चन, तो टेंशन नहीं लेनी है। कुछ क्वेश्चन देखो, कभी भी ये पेपर के अंदर ऐसा नहीं होगा कि आपको 100 के 100 क्वेश्चन आते हैं, तो डू नॉट डिस्करेज। अब 2011 के अंदर भारत सरकार ने 80 लाख रुपए, अ, अप्रूव किए थे स्नो लेपर्ड सेंटर बनाने के लिए, कई बार नहीं याद में रहता, ठीक है, लेकिन अगर किसी को ये याद है कि स्नो लेपर्ड सेंटर कहाँ पर है, देखो अल्टीमेटली बच्चे को क्वेश्चन यहाँ पर इस न्यूज़ के ऊपर फोकस करके नहीं देना, उसको ये देखना है कि उसको ये पता है कि स्नो लेपर्ड सेंटर कहाँ पर है, ठीक है। तो अगर ये पता है तो ऊपर वाला काम का नहीं है, वो डराने के लिए और धमकाने के लिए लिख देता है कि 80 लाख रुपए दिए थे 2011 में, तो जो 2017 में बच्चा पेपर दे रहा है वो घबरा जाता है कि यार अब ये 2011 का तो मैंने पढ़ा नहीं है, और वो बिना दिमाग चलाए क्वेश्चन को छोड़ देता है। तो दिमाग चलाओगे तो वैसे भी हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर है आपका option B, Kibber Lahaul Spiti. Alright, चलिए ओके गाइस, तो इस लेक्चर में दोस्तों इतना ही करना था। फिर भी कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो, मेल कर सकते हो, टेलीग्राम को ज्वाइन करके टेलीग्राम के ऊपर पूछ सकते हो, पीडीएफ भी वहां पर आपको मिल जाएगा। कोई सजेशन है तो प्लीज़ वो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पोस्ट करें एंड गाइज लेक्चर को शेयर ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। Uh, it will be very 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 motivational. All right, so we'll see you in the next class guys. Till then take care, all the best and bye.